गाजा में यूद के बिच यमन केरान समर्थक हूती विद्रोवी लगातार लाल सागर और अधन की खाड़ी में हमले कर एक नई चनोती देने से बाज नहीं आ रहे हैं हूती ने कहा कि उनकी मिसाइलों ने लाल सागर में एंडरोमेडा स्टार तेल टेंकर पर हमला किया क्योंकि वो गाजा यूद में इसराइल से लड़ रहे फिलिस्तीनियों के समर्थन में इस इलाके में कमर्शिल जहाजों पर हमले जाई रखे हुए हैं बिटिश समुंद्री स्रक्षा फर्म एम्ब्रे ने बताया कि जहाज के मालिक ने जहाज के शतिग्रस्थ होने की सुचना दिये हूतीयों ने एक नईबल की कई वेपारिक जहाजों को निशाना बनाया है जो इसराइल और अमेरिका से जुड़े हुए हैं हूतीयों के खिलाफ अमेरिका ने एक गटबंदन मनाया है और अब तक कई हमलों को विफल भी किया है यही नई अमेरिका ने यूद पोत और फाइटर जेट की मदद से यमन में हूतीयों के कई ठिकानों को तबाह कर दिया है इस बिच ताजा हमले में हूतियों ने अमेरिका के MQ-9 फ्रिडेटर ड्रोन को मार गिराने का दावा किया है इन दावों की पुष्टी के लिए यमन आम्ड फोर्स की और से एक वीडियो भी जारी किया गया है जिन में यमन सशस्तर बलो को एक अमेरिकी MQ-9 वीमान को गिराते वे दिखाया गया है हाला कि अभी ये खुलासा नहीं हुआ है कि ड्रोन को मार गिराने के लिए किस परकार की मिसाइल के इस्तमाल किया गया हूतियों की और से अमेरिकी ड्रोन को इस तरह से हवा में खाक करने का मतलब साफ नजर आ रहा है इरान समर्थ तक हूति विद्रोई सीधे तोर पर एक शक्तिशली देश को चुनोती दे रहे है वीडियो में अमेरिकी विमान को साधा के एर जोन में देखा जा रहा है जमीन पर दिखाई दिया आपको बता दे कि भारत भी MQ-9 श्रिर्णी के इस किलर ड्रोन को चार अरब डोलर में 31 संख्या में अमेरिका से खरीद रहा है अधन की खाड़ी के पास इस घटना के बाद अब अमेरिकी ड्रोन की शमता को लेकर सवाल उठने शुरू हुए है लाल सागर में एंडरो मेडा स्टार तेल टैंकर पर हुए हमले और सादा गोवर्नेंट के हवाई शेतर में अमेरिकी MQ9 ड्रोन को मार गिरा जाने के बाद यमन आर्म्ड फोर्स के परवक्ता याया सारी ने अपना बियान जारी किया है इस्तादफत गुवात बहरीया फिल गुवात मुसलगत यमनिया बाय expans लिया फियान यादा अन मयन शुवात सार ci का पराव सितारा लिएन Division game YouTube यमना जारी के तो मनाभा सादफत लियान very तकतावत फियान सादी झा साद है आपको बताते चले कि अमेरिका के ये ड्रोन सबसे आधनिक माने जाते हैं और इसे इसकी ताकत के रूप में देखा जाता है इसी वज़े से भारत भी इन ड्रोन को खरीद रहा है अब लोगों के मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि जिस अमेरिकी ड्रोन को होती वी द्रोईयों ने मार गिराया है आखिर उसकी ताकत क्या है इस ड्रोन की खासियत यही है कि जब तक यह हमला नहीं कर देता तब तक उसके आने जाने की खबर नहीं लगती अमेरिका इसे हंटर किलर UAV कहता है MQ-9 Predator Long Range Endurance ड्रोन है जो हवा से जमीन पर मार करने वाली मिसाइलों से लेस होता है इसमें लगे RNX Hellfire मिसाइल से जुआहिरी के अड़े पर हमला किया गया है MQ-9 Predator रिमोट से उड़ाय जाता है यह किसी भी तरह के मिशन के लिए भेजा जा सकता है जैसे सर्विलांज, जासूसी, सूचना जमा करना या फिर दूश्मन के टिकानों पर चुपके से हमला करना इसकी रेंज 2100 किलोमेटर है यह अपने साथ 1700 किलो वजन का हतियार उठा का ले जा सकता है इसे चलाने के लिए दो कम्प्यूटर ओप्रेटर्स की जुरत होती है जो ग्राउंड स्टेशन पर बैट के वीडियो गेम की तरह से चलाते है इस ड्रोन की लंबाई 36.1 फिट, विंग स्पैन 65.7 फिट, उचाई 12.6 फिट होती है ड्रोन का खाली वजन 2230 किलोग्राम है ड्रोन में 800 किलोग्राम इंदन की शमता होती है इसकी गती 482 किलोमेटर परती घंटा होती है जो 40,000 फिट की उचाई से दुश्मन को देखकर उस पर मिसाईल से हमला कर सकता है अगर हूतीयों का MQ-9 प्रिडेटर ड्रोन को माल गिराने का दावा सही है तो यह अमेरिका के लिए बड़ा जटका होगा क्योंकि अमेरिका का सबसे शक्ति शाली ड्रोन है इसे इसराइल हमास यूत के दोरान अमेरिका लाग सागर के अंदर इस्तमाल कर रहा है अबग बड़ा है